यह question करते हैं market value वाला इसको करने से पहले हम कुछ बातों को जान ले तो ज्यादा बेटर रहेगा ताकि हमें question में confusion ना हो बिलकुल भी कुछ points को हमें समझना होगा उससे पहले जो format वाला column है ना हमारा आज आईए format वाले column के side में हम बातों को लिख ले अरे कहां गया यह रहा सर जो market value का format बनेगा ना exactly same बनेगा exactly same बनेगा exactly same बनेगा इसको इधर कर देते हैं ठीक आप लोट भी कर लिया होगा आपने इस फार्मुले को इधर लग रिख देता हूं मैं कि अ कि अ चलिए था बस यहाँ पर लिखना है market value ठीक है और सर क्या changes आएगा column तो same है और क्या changes आएगा जो fund देख रहे हो ना इसके अंदर मैं retain earning हटा दूँआ बागी लिखके भी कर सकते है इसमें retain earning नहीं आएगा अभी बताएंगे क्यों नहीं लिखेंगे अभी आप भी बोलोगे सर बिलकुल नहीं आना चाहिए और ऐसा नहीं है कि आप हमेशा retain earning आप लिखके भी कर सकते हो बिना लिखेंगे दो तरीके से किया जा सकता है मैं दूनों बता दूँआ ठीक है चलिए सर अब इसके अंदर ना आपको जो fund लेना है ये लेना है market price वाला चलिए suppose करिया market price वाले की अगर बात करें suppose करो मैंने कहा कि मेरे पास 10,000 equity है और 10 रुपए face value है तो अगर book value वाला हुआ तो मैं तो यहां एक लाख ही लूँआ समझना बात हो क्योंकि book value है अब मैंने बोला इसका shares का market price ना 20 रुपए है market price तो अगर market price वाला हुआ ना तो यहां पे मैं इस वाले questions के लिए तो मैं एक लाख consider करूँआ और इस वाले questions के लिए मैं fund कितना consider करूँआ market price से multiply करके यानि 2 लाख रुपए fund consider करूँआ तो बस इतना सा फरक है और ज्यादा कुछ फरक नहीं है यानि जो भी हम यहां पे pricing लेने वाले हैं सभी का किसके हिसाब से calculate कर लेंगे market price से और cost price में सभी का face value से रहता है हमारा बस इतना फरक है सेम debenture बोला मैंने कि यह 10,000 debenture है और 10,000 debenture 100 रुपए वाला है तो यहां पे 10,000,000 रुपए आ जाएगा लेकिन मैंने बोला इसी debenture का market price 105 है तो यहां 105 से multiply करके हम लिख देंगे और किसी में भी कोई फरक नहीं है इसके बाद kd, आपका ke, kp और वही kd और इसको multiply करेंगे product और product multiply करने के बाद जो formula पहले आपने देखा था exactly same formula आपको लगाना पड़ेगा यह total हो गया यह total हो गया, sir क्या formula होगा इसका exactly यही formula होगा बस यहां पे क्या आजाना है market price WACC के जगह पे WACC और bracket में आजाएगा market कले format समझे सबसे बड़ा और सबसे main point मुद्दे की बात क्या है sir इसमें मैं एक बार फिर बताऊँगा Sir voice नहीं आएगा भी मैं clear कर रहा हूँ, voice clear है कुछ बच्चे कह रहे है voice नहीं आ रही बता दीजे मुझे मैं check कर लूँ यहां पे तो ठीक है clear है, okay तो अब market price क्यों नहीं आएगा कैसे नहीं आएगा इस बात को हमें समझना होगा फिर करेंगे ठीक है आईए चलिए हम समझते हैं कुछ बातों को format में कोई दिक्कत नहीं है ध्यान दीजे मान लीजिए XYZ Limited एक कमपनी है ध्यान दीजेगा XYZ Limited एक कमपनी है और आप एक investor हो तो जो investor होता है वो जब कभी भी किसी company के अंदर पैसा लगाएगा तो उस company की सारी चीजों को देखेगा यानि उस company के profit को देखेगा उस company के loss हो या उस company के assets, liability, each and everything तभी आप उस company के अंदर fund को invest करोगे हुआ ऐसा कि इस company का जो है share का face value जो है वो suppose करो 20 रुपे है ठीक है आप इस company के पास जाते हो और कहते हो सर आपका share का face value 20 रुपे है हमने आपके सारी company के सारी चीजे को देखा है बहुत well and good है हम आपके company के shares खरीदना चाहते हैं एक लाक शेयर और यह लेजिए बीस लाक रुपे तो आप मुझे बताइए क्या company यह यह company जो है बीस लाक रुपे में अपने एक लाक शेयर इसको दे देगा या नहीं देगा मैंने कहा यह face value और बहुत पुरानी company है यह दे देगा या नहीं देगा बताइए ऐसे situation में हर शेयर का valuation होगा जैसे हम किसी property को बेचते हैं तो ऐसा थोड़ी है कि जितने का बोलेगा उतने का देदे खरीदा उतने का थोड़ी देदेंगे हम property का valuation लगेगा आज का current market price लगेगा और जब current market price होता है तो क्या होता है पता है आपको asset मैं property का market price कैसे निकाला जाता है valuation of security हाला कि आपने valuation of shares में सीखा था जिसमें से सारे assets में से क्या करते हैं सारे liability minus कर देते हैं उससे number of shares divide कर देते हैं अब जिसने नहीं सीखा है मैं simple बता देता हूँ मान लीजिए company के पास जो assets है वो 10 लाक रुपे का है और liability जो है वो मान लेते है company के पास तीन लाक रुपे का है general reserve company के पास एक लाक रुपे का है security premium दो लाक रुपे का है और कोई और free reserve retain earning है retain earning जो company के पास है वो एक लाक रुपे का है तो liability side कितने हो गए तीन और एक चार दो छे और एक साथ मैं पूरी balance sheet ही बना देता हूं नहीं तो कोई फिर बच्चे बोलेंगा सरी कैसे कर दिया आपने balance sheet ही बना देते हैं इधर बना लेते balance sheet देखिए एक simple balance sheet बना लेते हैं आपको shares का market price में निकालना बताते हैं मान लेते हैं fa 20 लाक और यही 20 लाक होगा balance sheet में और यही 20 लाक होगा retained earning retained earning एक लाक आपका general reserve दो लाक security premium एक लाक liability लाइबलिटी में current liability fix liability सारी चीज़े मान लेजिए 4 लाक बाकी हो गया share capital तो कितने होगा चार दो छे और दो आठ लाक तो बाकी 12 लाक हो गया share capital थोड़ा मैंने ऐसे लिख दिया ठीक है company का shares का एक shares का value पता है कैसे निकाला जाता है जो market में trade होना चाहिए जिसको बोलते हैं इतने का share तो इसका है company आज बंद भी हो जाए तो इतने का share होगा तो suppose करो क्या करते हैं assets में से सारे assets में से हम minus कर देते हैं liability और liability का मतलब होता है outsider liability इसमें से general reserve minus नहीं करते इसमें से हम reserve answer plus minus नहीं करते इसके अंदर security premium यानि यह सब minus नहीं करते तो simply और divided by कर देते है number of share यह तो हो गया assets minus liability करके दूसरा हमारे पास option होता है कि हम क्या करें share capital plus में reserve and surplus divided by number of shares divided by number of shares यह लिख दें दोनों का मतलब यह किया देखो अब 20 लाग में से मैं liability minus कर दूँ 4 लाग तो बचेगा कितना 16 लाग number of shares देखो 12 लाग बताया मानलो 10 रुपे का एक है तो एक लाग 20 अजार हो गया न तो 16 लाग divided by एक लाग 20 अजार company अपने liability वगएरा भी सबको payment कर दे तो company के हाथ में 16 लाग तो आ नहीं है और 16 लाग आने के बाद इसको बाटा जाएगा तो हर किसी shareholder के case में कितना आएगा अगर यह company बोले न मैं अपनी company का share 10 रुपे में लेने आ रहा हूं तो ले लो नुकसान कहीं से कहीं तक नहीं है क्योंकि पता है आज company डूब भी जाए तो आपके पैसे तो मिलेंगे और 3 रुपे एक्स्ट्रा ही मिलेगी लेकिन यही company कहते ही कि मैं अपना share 20 रुपे में ला रहा हूं तो थोड़ा risk की मामला है कि भाई company अगर डूब गई तो हमें 13 रुपे ही मिलेंगे 7 रुपे का बिलो चल रहा होता है तो company buyback कर लेती है तो company buyback करती है ऐसे नहीं करती company buyback अपने अकाउंट में पढ़ा होगा buyback लेकिन reason यह होता है buyback करने का होलता है यार मेरा share का price इतना चला गया बाहर वालों से अच्छा हमीं खरीद लेते हैं मुझे पता है कि आज के दिन company लाख और एक चार लाख और बारा अगें देखो यहीं आ गया 16 लाख divided by 1 लाख और कितने आगे 13.3 यानि मैं यह कहना चाहता हूं आप दोनों तरीके से shares का valuation निकाल सकते हों अब मैंने बोला कि share मेरा market में 13.33 पैसे में चल रहा है market price और मेरे पास जो number of shares कितने है एक 20 और अ value वाला question करूँगा ध्यान से सुनना अगर मैं book value वाला question करूँगा तो एक 20 को multiply तो 10 से करूँगा क्यों face value 10 है इसका मतलब कितने आएंगे यहां पे book value वाले में 12 लाख आएगा shares और अगर मैं market price वाला करूँगा तो कौन बच्चा बताएगा कि मैं एक 20 को किस से multiply करूँग और तो कितने आएंगे 16 लाख अब आप मुझे एक बात बताईए market price जब मैं लिख रहा हूं shares का और वहाँ 16 लाख ले रहा हूं तो retain earning क्या जुड़ गया उसमें नहीं जुड़ा या अलग से जुड़ेंगे क्या 16 लाख में retain earning है क्या 16 लाख में security premium है हाँ भाई सारी चीज़े जुड़ी हूई है तभी तो जुड़ के अभी बताए नहीं सब को जुड़ के 16 लाख बन रहा था पले यह देखिए आप एक मिनट सोचिए आराम से फिर मैं दुबारा इस प दुबारा बताएं यह क्लियर है यह एक बार और बच्चे कह रहे हैं सर एडिट है जिन बच्चों को समझ में आगे हैं वो कह रहे हैं सर एडिट है बिल्कुल ठीक जवाब है अडिट है आप ध्यान दीजिए ना मैं फिर से कर देता हूं एक बार थोड़ा सा फिर वर्क कर देता है बहुत सारा रफ वर्क टाइप का हो गया ना इसको अच्छे से कर देता है यह मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा एक बार और समझ यह से क्योंकि यह समझना बहुत जरूरी है अब मैं थोड़ा एक्जामपल चेंज गर दूँगा और कोश्चन है आपका इकुटी शेर निकालना एस पर बुक वेल्यू और मार्केट वेल्यू जिन स्टूडेंट को समझ में नहीं आया एक बार और देख लीजिए आप है ना एक मैंने ओल्ड बैलेंशीट बना दिया यह लाइबलिटी और यह एसेट ठीक है यहां पर लिख दिया मैंने फूरा का पूरा फिक्स एसेट से मान लेते हैं बीस लाक तो साहाब इसका टोटल भी क्या हो जाएगा और यह भी बीस लाक यह सबको ही पता है इस side मैंने लिख दिया share capital आठ लाक इधर लिख लिया reserve reserve सरफ लिख रहा हूँ मैं 2 लाक security premium लिख रहा हूँ मैं 1 लाक retain earning retain earning लिख रहा हूँ मैं 2 लाक और मैं liability इस side mention कर रहा हूँ तो कितने बच गया 10 दिन 13 7 लाक और share का जो face value है न एक share का face value that is 10 rupees है अब मैं आप से जानना चाहता हूँ कि shares का market price मतलब कि book value क्या है एक share का price क्या आएगा valuation क्या लगीगा shares का value of shares का कैसे निकालेंगे sir इसका formula बन गया हमारा assets में से क्या करो minus कर दो sir क्या और divide कर दो number of shares या सर इसको दूसरे aspect से सोचे तो हम कर सकते है share capital में plus कर दो reserve and surplus जितने भी divide कर दो किस से क्योंकि आप ultimately इस assets में से अगर ये वाला liability घटाओगे तो बचेगा तो यही portion न सरिफ या तो इस portion को जोड़ के बता दो आप है के ने या फिर आप minus करके लिए के चलो वो आपकी इच्छा है तो यहाँ पर देखा जाए तो क्या हैगा total assets कितने हैं 20 लाग 20 लाग में से 7 लाग माइनस करेंगे और divided by number of shares अगर 10 रुपे का एक share है number of shares 8 लाग को अगर हम 10 से divide कर देते हैं तो हमारे पास number of shares क्या आ जाता है 80,000 तो अगर मैं इसे 80 से divide कर देता हूँ 80,000 से तो हमारे पास एक certain number आ जाएगा 13 लाग divided by 80,000 16.25 ठीक है सेम ये करूँगा तो मैं इन सभी को total कर लूँगा 10, 3, 13, 13 लाग यहां वैसे आ जाना है अगर मैं इस वाले point को देखो तो मैं extra करके दिखा रहा हूँ 13 divided by 80,000 पिल्कुल सही जवाब अब मैं क्या जानना चाहता हूँ आपसे मैं मान लेते हैं कि WACC में मैं book value के हिसाब से मैं अपने equity share capital कितना लूँगा मैं equity share capital कितना लूँगा sir equity share capital आप लोगे 80,000 book value में तो आपका face value चलता है 10 that is आपका 8 लाग हा या ना लेकिन market price के हिसाब से अगर मैं निकालू यह पुराना ही न अगर मैं market price के हिसाब से WACC निकालू आपका WACC और वो भी market price के हिसाब से equity share तो आप क्या करोगे sir 80,000 को multiply आप करोगे 16.25 that is आपका 13 लाग correct है अब मुझे यह बताइए कि जो 13 लाग रुपे है यह 13 लाग रुपे बना कैसे था इसमें equity share भी था इसके अंदर reserve and surplus भी था इसमें security premium भी था retain earning जब सारी चीजों को जोड़ कर उस सारी चीजों को factor करके यह पूरा 13 लाग आई ही चुका है तो वापस से मैं retain earning अगर जोड़ दू तो दो बार retain earning नहीं जुड़ जाएगा लेकिन हाँ यहाँ पर retain earning अभी जुड़ा नहीं है तो retain earning आ जाएगा security premium आ जाएगा general reserve आ जाएगा सब कुछ आ जाएगा यहाँ पर सर, retain earning कितना है हमारे सवाल के अंदर 2 लाग तो यहाँ 2 लाग आ जाएगा security premium कितना 1 लाग 1 लाग आ जाएगा share capital का ही इससा है तो जो book value था उसके अंदर इन सभी चीजों को consider करेंगे और जो market price होगा उसके अंदर इन सब चीजों को क्या करके चलेंगे ignore क्योंकि market price के अंदर सब include हो जाता है already समझ रहे बात को तो इसलिए मैंने बोला market price वाला जब question होगा तो उसके अंदर हम क्या करेंगे उसको consider नहीं करेंगे अगर आपको consider करने का मन कर रहा है न तो आप इस 13,00,00 रुपए को इस परपोसनेट ratio में बाटना पड़ेगा बात वहीं आजाएगी गूम फिर के तो market price जब कभी भी होगा तो retain earning दे दे, reserve and surplus दे दे security premium दे दे, इन सभी को क्या करके चलेंगे हम ignore करके चलेंगे क्योंकि वो जो market price का shares होता है उसमें सब कुछ factor हो चुका होता था, factoring यानि include हो चुका है तो वही मैंने format में लिखा था भी कि सर वो चीजों को ignore करेंगे जैसे कि यहां पर मेरे वाले सवाल के अंदर क्या बोला गया है कि you are required to estimate weighted average cost of capital based on the market value अब market value में हमें security premium दिख रहा है reserve and surplus दिख रहा है shareholder fund दिख रहा है तो यह जो security premium और यह चीज़े दोनों दिख रही है इन चीजों को मैं consider नहीं करूँगा क्योंकि जब market price से हम multiply करेंगे equity share को number को तो automatically उसके अंदर वो आ जाएगा तो चलिए इसको देखते हैं कैसे करना है product cost source of fund पर्टिकुलर fund cost product आप ऐसे लिख सकते हो इसको x मान लो इसको f मान लो इसको fx मान सकते हो सबसे पहले question में क्या देता है कि the following figures taken in the current balance of the sheet आपका Delaware and company का दे रखा है capital है 8 लाग का यानि sir share capital दे रखा है 8 लाग का आपको पता है अच्छे से हमेशा face value 10 रुपे मान के कर लो इसको ठेक है बागी आगे बता देगा security premium दे रखा है तो सबसे पहले मैं equity share capital यहां लिखूंगा तो सही लेकिन अब 8 लाग है भी मैं check करूँ आगे क्या कहता है security premium दे दिया reserve and surplus दे दिया इसके बाद shareholder fund दे दिया shareholder fund क्या होता है सभी को जोड कर जो बनता है उसे क्या बोलते है shareholder fund आपने corporate account पर पढ़ा होगा कि इसके अंदर equity सब कुछ जोड के तो आप ध्यान से देखोगे तो इन सभी को अगर आप जोड देते हो ना तो that is आपका यही बनेगा यानि बच्चे को confuse करने के लिए shareholder fund दे दिया है समझ में आ रही है बात आपको आगे क्या कहता है question में आपका perpetual debenture है perpetual debenture क्या होता है जो लगातार interest इस पर देते रहता है सालों सालों तक चलता है बस यह मानिया अभी फिलाल के लिए इसमें कि यह debenture है debenture कितने का है 4 लाग का है annual ordinary dividend कहता है annual ordinary dividend of 2 रुपए per share has just paid यानि आपको D0 दे रखा है कि आपने D0 paid कर दिया 2 रुपए just paid का मतलब हो गया ना payment आगे क्या कहता है in the past ordinary dividend growth rate 10% यानि आपको सवाल में G दे दिया that is 10% है आगे कहता है the rate of the following expected continue और यह ऐसा ही रहने वाला है annual interest has been recently paid on debenture भाईया यही debenture रहेगा the ordinary share currently quoted 27 रुपए 50 पैसे यानि P0 आपको दे दिया 27 रुपए the debenture 80% और debenture जो चल रहा है market में वो कितने का 80% debenture 80% पे quoted है quoted का मतलब आज की date पे market में क्या price है तो debenture कितने का भिक रहा है 80 का और shares कितने का भिक रहा है 27 रुपए 50 पैसे का और ignored taxation बोलता है tax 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 नहीं है भाईया यहां पे कहता है you are required to estimate weighted average cost of capital तो बड़ी सीदी सी बात है भाईया हमारे पास 8 लाग का share capital है अगर number मैं पूछ लूँ तो आप क्या बोलोगे 10 रुपए का एक मान लेते है divided by 10 यानि कितने के हो गए 80,000 तो मैं multiply यहां share capital को निकालने के लिए क्या करूँगा 80,000 इंटो में 27.5 तो कितने आएंगे बताइए कितने आगे 25 लाग अब बताइए जो market price दे रखा इसके अंदर सब कुछ factoring हो गया होगा विल्कि उससे जादा ही होगा तो क्या मैं अब security premium को लूँगा यहां पे जवाब no क्या मैं यहां पे reserve and surplus को लूँगा जवाब no ठीक है तो अब सीधा मैं क्या लूँगा 10-12% debenture और sir debenture कितने का था debenture आपको दे रखा यहां पे 4 लाग 4 लाग का मतलब अगर 100 सब डिवाइड कर देते हैं तो 2-0 हट जाएगा यानि 4 हजार है तो debenture क्या हो जाएगा 4 हजार और market में इसका rate 80 रुपे हो चुका है तो यह कितना आ जाएगा क्योंकि market price में बस fund को change करते है market के साब से बागी सब वही रहता है चीक है बागी किसी पर कोई फरक नहीं पड़ेगा चलिए अब सबसे पहले के यही निकाल ले यहीं पर space बना के के यही निकाल लेते है के क्या कहता है sir D0 दे रखा है 1 प्लस में G divided by P0 plus में G D0 कितना था हमारा 2 और 1 प्लस G 1 प्लस में G कितने percent 0.1 divided by 27.5 into में 100 sorry plus में G G कितना है 0.1 एक बार solve करके बता दीजिए मेरे पास space नहीं बचला आप direct solve करके बता दीए एक बार solve करके बता दीए इसको मैं एक बार और solve करना चाहूंगा नए तरीके से भी कितना आ रहा है कि यही बता दीजिए 0.1 यानि 18% 18% समझ में आया यहां तक अब KD निकालेंगे हैं अब KD में tax नहीं है लेकिन market price change हो गया KD का तो KD market price के according अगर निकाला जाए तो KD क्या होगा सर KD is equal to interest 1 minus में T divided by interest क्या बन रहा है सर हमारा face value पे निकलेगा face value 100 रुपे का है और rate कितना दे रखा है सर हमें 12 तो interest हमेशा 12 रुपे बनेगा market price 8 है interest और tax वगरा है नहीं तो यही रह जाएगा tax तो 0 है तो यही रह जाएगा तो एक percentage बताईए क्या आया 12 8 इंटू में 100 रही है KD निकाल लेते है सर 15% का KD का rate आ गया अब very simple है क्या करें सर इसके लिए 0.18 ले लेते हैं इसके लिए 0.15 ले लेते हैं 22 लाग का 18% that is 396 और 3 बीस का 15% that is 48,000 यहां बहुत सारा space बच जाएगा यहां जाएगा 22 लाग 25 लाग और 396 444 क्या आएगा सर KO यह WACC market price WACC market price आपसे क्या बनेगा बताओ product आजाएगा सिग्मा divided by सिग्मा into 100 4444 divided by 25 लाग 17.61 62 भी लिख सकते हो 0.9 आ रहा है ठीक है समझ में आया आपको इस वाले topic में हमने क्या सीखा सर इसमें यही सीखा कि market price में सब कुछ को हमें market price से multiply करना होता है इसके बारे में rate market price दे रखा है KD KP market price से निकालेंगे नहीं दे रखा तो वही कॉस प्राइस वाला लेके चलते रहे ठीक है अब एक इस question को ना तरीका और भी करने का पर पोस्नेट बेसिस पर वो में बाद में करा हुआ क्योंकि अभी आपको यह चीज़ अगर समझ में आ रही है तो हम इसी routine में चलने देते है जैसा ही खता मुझे आएगा टॉपिक फिर हम कर लेंगे सर डिबेंचर फिर से डिबेंचर फिर से बता देंगे देखिए डिबेंचर के अंदर चार देखिए यहां पर question में दे रखा था आपको चार लाख रुपे का डिबेंचर है तो देट इस आपका इस इतने पर डिबेंचर असी परसेंट यानी असी रुपे का डिबेंचर काम काज कर रहे है तो मैंने क्या करा चार हजार को असी से multiply करा तो current market price किसका आगया सर यह आगया current market price हमारा दिबेंचर का और फिर हमने केडी भी निकाल लिया current market price के accordingly पंद्रा परसेंट और वही मैंने apply किया जो अब पहले सीखा था अपने last class में क्या करा है देखें क्या कर रहा है हमने क्या होता है interest- tax होता है तो आप देखिए interest क्या था बारा कैसे आया बाराव चरेंट क्योंकि बारा परसेंट कर दे रखाया और रिखेंट का सब कुछ फेस वेल्यू था तो बारा रुपय का मैंने एक मान लिए के बारा रुपय पढ़ रहा हूगा एक डिवेंचर पे और एक कीमत कितनी पढ़ रही होगी 80 रुपे market में जो quoted है इसके बाद आपका ये कितना हो गया 100 और यहाँ पर क्या आगया हमारा इसको solve करने का 15 टेक्स सवाल में बोल रहा है इग्नोर करो तो इसलिए टेक्स हमने लिया नहीं नहीं 100 देखो debenture मैं बता देता हूं आपको debenture के case में और preference share के case में अगर आपको face value ना दे तो always 100 मान लीजिए और अगर equity share के case में face value ना दे तो always 10 मान लीजिए यह हमारा exemption चलता है पूरे के पूरे FM में